हेलो सो नमस्कार, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? दोस्तों यहाँ पर uppcl tg2 vacancy को लेकर दोस्तों मैं इस वीडियो में हाजिर हूँ। और दोस्तों यहाँ पर बहुत लोगों ने कमेंट किया था और लगातार कमेंट्स आ रहे हैं कि कब तक vacancy आएगी। ठीक है दोस्तों, इलेक्शन के बाद क्या vacancy आएगी या फिर नहीं आएगी, कब तक आने के चांसेस हैं। दोस्तों मैं इसी बात को लेकर के अभी वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों यह मेरा नाम है पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. अगर दोस्तों हमारे चैनल पर आप नए हैं तो जुड़ जाना मेरे साथ, क्योंकि मैं आपको UPPCL, uppclje, tg2 और तरह तरह की vacancy update मैं यहाँ पर देता रहता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको पता है कि बहुत लोगों ने, सब सब लोगों ने मिल करके कोशिश की थी आचार संहिता से पहले कि आचार संहिता न लग जाए, vacancy आउट हो जाए, और लोगों ने जा कर के वहाँ पे धरना दिया था, मतलब कि ज्ञापन दिया था, लोगों की भीड़ इकट्ठा हुई थी शक्ति भवन में। लेकिन इसके बावजूद भी दोस्तों वहाँ पर कोई भी सुनवाई नहीं हुई और न ही कोई प्रक्रिया आगे बढ़ाई गई। हेल्पलाइन पर हम लोगों ने कॉल भी किया, ट्वीट भी किया, सब कुछ किया गया, लेकिन फिर भी vacancy नहीं निकाली गई। पुरानी vacancy अभी भी पेंडिंग पड़ी है बहुत सारी। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर जो आपके सवाल हैं कि क्या इलेक्शन के बाद जो है कुछ रिक्रूटमेंट होने के चांसेज हैं tg2 में, तो दोस्तों यहाँ पर रिक्रूटमेंट होने की बात मैं कहूँ तो अभी दोस्तों 10 तारीख को रिज़ल्ट जारी किया जाएगा, 10 मार्च को। और 10 मार्च के बाद रिजल्ट के बाद दोस्तों यहाँ पर करीब करीब एक महीने तक प्रक्रिया चलती है। कौन सी प्रक्रिया चलती है? मैनेजमेंट की प्रक्रिया, मतलब कि मंत्री परिषद की गठन की जाती है, कौन सा मंत्री बनेगा, कौन सा विधायक, कौन सा विभाग संभालेगा, शपथ ग्रहण, ये सारी प्रक्रिया होती हैं, जिसमें करीब करीब एक से डेढ़ महीने, दो महीने मान लो मोटा मोटी। तो मार्च, 10 मार्च और फिर अप्रैल, अप्रैल से मई। दोस्तों यहाँ पर जून और जुलाई तक जो है आने की उम्मीद है। जून जुलाई तक जो है रिक्रूटमेंट प्रक्रिया चालू होगी, तो आपको देखने को मिलेगा नया सेशन में। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर vacancy आएगी, 101% आएगी, जेई की भी आएगी, tg2 की भी आएगी और स्टेनोग्राफर की भी आएगी, और तरह तरह की vacancy जैसे पेंडिंग पड़ी है सारी आएगी, क्लर्क की भी आएगी, यूपीसीएल क्लर्क, सब कुछ आएगी, टेक्नीशियन ग्रेड सेकंड भी आएगी और वो उसमें भी आएगी, क्या बोलते हैं, यूपीआरवीएनएल में। लेकिन यहाँ पर जो मैंने बताया अभी आपको, vacancy आएगी कब, जून या फिर जुलाई में आपको vacancy देखने को मिलेगा। तो अभी तक का अपडेट यही है जो एक उम्मीद की जा रही है। फिलहाल दोस्तों आपको पता ही है कि अभी गवर्नमेंट जो है अभी इतना प्रयास करने के बावजूद भी कुछ नहीं कर पाई, तो ये जो प्रक्रिया उनकी जो इच्छा है वो पूरी कर होने के बाद ही सारी प्रक्रियाएँ होंगी। उसके बाद भी लगातार हम लोग प्रयास किया जाएगा। जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगी, शपथ ग्रहण सब प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी, इसके बाद दोस्तों इसके बाद एक बार फिर से लखनऊ चला जाएगा, वहाँ पर ज्ञापन दिया जाएगा vacancy को लेकर के, और फिर से कोशिश उतनी ही की जाएगी, उतने ही ज़ोर शोर से, ताकि जो है पर भर्ती निकल सके। ठीक दोस्तों, जैसे कोई अपडेट आती है हम आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर मिलेंगे। नमस्कार।